जय हिंद बच्चों, आज हम लोग class10th के बायोलॉजी के चैप्टर टू श्वसन, क्या देखने वाले हैं? श्वसन के लघु तरीका क्या देखने वाले हैं? लघु तरीय प्रश्न, क्या है? लघु तरीय प्रश्न देखना था। चलिए दस को प्रश्न है, दसों प्रश्न का आंसर इसी वीडियो में हम आज लोग समाप्त कर देंगे। चलिए देखते हैं क्या आपका है। तो पहला बोला आपका, बोला है श्वसन सजीवों के लिए क्यों अनिवार्य? बोला है श्वसन सजीवों के लिए क्यों अनिवार्य? तो बोला आपका विरत रूप से श्वसन उन सभी प्रक्रियाओं का सम्मिलित रूप है जिनके द्वारा शरीर में ऊर्जा का उत्पादन होता है। क्या होता है? बोला आपका विरत रूप से श्वसन उन सभी प्रक्रियाओं का सम्मिलित रूप है जिनके द्वारा शरीर में ऊर्जा का उत्पादन। देखिए श्वसन क्रिया के फलस्वरूप हम लोग क्या होता है? ऊर्जा का उत्पादन होता है। क्या होता है? ऊर्जा का उत्पादन, कार्बन डाइऑक्साइड शरीर से हम लोग से बाहर निकलता है। तो श्वसन क्रिया होता है तो उसमें हम लोग को ऊर्जा मिलता है। क्या मिलता है? ऊर्जा। तो अगला क्वेश्चन आपका दो नंबर, श्वसन की परिभाषा लिखे। क्या लिखना है? श्वसन की परिभाषा लिखे। तो चलिए देखते हैं श्वसन की परिभाषा। तो बोला है श्वसन के अंतर्गत बाहरी वातावरण से ऑक्सीजन ग्रहण कर शरीर की कोशिकाओं में पहुंचाया जाता है, जहां इसका उपयोग कोशिकीय ईंधन के ऑक्सीकरण में करके जैव ऊर्जा, क्या है? जैव ऊर्जा एटीपी का उत्पादन किया जाता है तथा इस क्रिया में उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड को फिर कोशिकाओं से शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। देखिए श्वसन के अंतर्गत क्या करते हैं हम लोग? बाहरी वातावरण कहाँ से लेते हैं? बाहरी वातावरण से क्या ग्रहण करते हैं? ऑक्सीजन ग्रहण कर शरीर की कोशिकाओं तक, कहाँ? शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचा, मतलब पूरे शरीर की कोशिकाओं तक पहुंचाया जाता है, जहां इसका उपयोग ना क्या करता है? कोशिकीय ईंधन में ऑक्सीकरण, क्या होता है? ऑक्सीकरण में करके जैव ऊर्जा, जैव ऊर्जा को हम लोग क्या बोलते हैं? एटीपी। एटीपी का full form adenosine triphosphate, adenosine triphosphate होता है। तो जैव ऊर्जा एटीपी का उत्पादन किया जाता है तथा इस क्रिया में उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड को फिर कोशिकाओं से शरीर से बाहर निकाल। देखिए इस क्रिया में क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है, उसको पूरे शरीर से कोशिकाओं द्वारा ब्लड द्वारा कहाँ? फेफड़ा में लाता है, फेफड़ा से क्या करता है? उसको बाहर निकाल दिया जाता है। तो अगला देखिए तीसरा क्या आपका, अगला वाला आपका तीन, संपूर्ण श्वसन प्रक्रिया के लिए समीकरण लिखे। क्या लिखना है? समीकरण। देखिए क्या आपका समीकरण में क्या बोला है? देखिए C six H twelve O six plus में सिक्स ओ टू एंजाइम की उपस्थिति में क्या बनेगा? कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू और प्लस में ऊर्जा। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर के लिए हानिकारक, इसलिए इसको बाहर कर जाता है और जल और ऊर्जा हम लोग को प्राप्त होता है। तो इससे ना हम लोग ऊर्जा प्राप्त, हम लोग कोई काम करते हैं। जैसे पोषण हमारे शरीर के जरूरी है, उसी श्वसन हमारे शरीर के लिए जरूरी है। अगर श्वसन हम लोग नहीं लेंगे तो क्या होगा? मर जाएंगे। पोषण तो हम एक दो दिन ना भी लेंगे तो जीवित रहेंगे, लेकिन श्वसन आपको ना एक से कुछ सेकंड रोक दिया जाता है तो आप क्या होगा? मृत हो जाएगा। इसलिए श्वसन क्या होता है? श्वसन हम सभी जीवों के लिए क्या अनिवार्य है। तो वही बोला है श्वसन क्रिया में क्या होता है? मुक्त कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है, हम लोग को क्या प्राप्त होता है? ऊर्जा। क्या होता है? ऊर्जा और जल। तो ये आपका था श्वसन का समीकरण। इसको याद है, कभी कभी दो नंबर में पूछता है। संपूर्ण श्वसन प्रक्रिया को समीकरण लिखेंगे। श्वसन का समीकरण क्या है? तो लिखेंगे ग्लूकोज को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कराने पर एंजाइम की उपस्थिति में कराने पर क्या कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है, जल और ऊर्जा प्राप्त होता है। क्या होता है? जल और ऊर्जा प्राप्त होता है।
अगला है कि आपका चार नंबर बोला ग्लूकोज के आंशिक ऑक्सीकरण से किन किन यौगिकों का निर्माण होता है? तो ग्लूकोज के आंशिक ऑक्सीकरण से किन किन यौगिकों का निर्माण होता है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। चलिए क्या आपका आंसर क्या है आपका? तो बोला है ग्लूकोज के आंशिक ऑक्सीकरण से दो अणु पायरुवेट, तीन कार्बन वाली अणु एथेनॉल या लैक्टिक अम्ल, कार्बन डाइऑक्साइड CO2 एवं जल का निर्माण होता है। तो याद रखिएगा ग्लूकोज के आंशिक ऑक्सीकरण से किन किन यौगिकों का निर्माण होता है। ग्लूकोज को जब तोड़ा था किन किन होता है? देखिए क्या था, ग्लूकोज के आंशिक ऑक्सीकरण से दो पायरुवेट, क्या है, दो पायरुवेट, तीन कार्बन डाइऑक्साइड वाली अणु, एथेनॉल, लैक्टिक अम्ल, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल का निर्माण होता है। इसको आप लोग याद रखिए। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या आपका, अगला आपका पांच नंबर, क्या आपका पांच नंबर, क्या पांच नंबर बोल रहा है। देखिए अगला क्या आपका पांच नंबर, लगातार दोहरा, लगातार दौड़ने से व्यक्ति की पेशियां में दर्द क्यों होता है? तो आपका हो जाएगा लगातार दौड़ने से हमारे शरीर में ऊर्जा का खपत अधिक होता है। इस दौरान ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में घट जाती है। ऑक्सीजन के अभाव में हमारी पेशियों में पायरुवेट लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है। यह लैक्टिक अम्ल अधिक मात्रा में हमारी पेशियों में संचित हो जाती है। इस कारण हमारी पेशियों में दर्द होने लगता है। देखिए लगातार दौड़ने से हमारे शरीर में क्या होता है, ऊर्जा की खपत अधिक होती है, मतलब हमको श्वास अधिक ऊर्जा की खपत जरूरी होती है। इस दौरान ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में घट जाती है, ऑक्सीजन हमको उस तरह से नहीं मिल पाती है जिस तरह से हमको चाहिए, क्योंकि ऊर्जा की खपत बहुत ज़्यादा, इसलिए स्पीड में भी ऑक्सीजन चाहिए। तो क्या होता है, ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा क्या होती है, घट जाती है। ऑक्सीजन के अभाव में हमारी पेशिया में पायरुवेट क्या करता है, हमारी पेशिया में पायरुवेट क्या करता है, लैक्टिक अम्ल, क्या करता है, लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है। यह लैक्टिक अम्ल अधिक मात्रा में हमारी पेशियों में संचित हो जाती है। देखिए लैक्टिक अम्ल और अधिक मात्रा में संचित होने क्या होता है, हमारे शरीर में क्या होता है, तो बोला है अधिक मात्रा में यह लैक्टिक अम्ल अधिक मात्रा में हमारी पेशियों में संचित हो जाती है। इस कारण हमारी पेशियों में दर्द होने लगता है। क्या होता है, तो लैक्टिक अम्ल बढ़ने के कारण क्या होता है, हमारी पेशियों में दर्द होने लगता है। जैसे हम कोई काम भी करते हैं तो क्या होता है, लैक्टिक अम्ल का निर्माण ज़्यादा होता है, वहाँ ऊर्जा की खपत ज़्यादा होता है, जिस कारण क्या हम लोग को शरीर में बोला आपका अच्छे ना क्यूनन, क्यूनन एक अवायवीय श्वसन है जो ईस्ट में होती है। देखिए क्यूनन एक अवायवीय श्वसन जो कहाँ होती है, ईस्ट में। कहाँ होती है क्यूनन क्रिया, कहाँ होती है, ईस्ट में। एक नंबरिया में आपको बहुत बार पूछता है या क्यूनन किस प्रकार का श्वसन यह कहाँ होती है, तो क्यूनन एक अवायवीय श्वसन है जो ईस्ट में होती है। बस छोटा ही आंसर था तो इसलिए छोटा दे दिया आपका। अगला बोला है श्वास नली या टेक्रिया क्या है, श्वास नली या टेक्रिया क्या है, तो आपका आंसर हो जाएगा बोला श्वास नली या टेक्रिया कीटों का श्वसन अंग, किसका अंग है, कीटों का श्वसन अंग है, है जो शरीर में भीतरी स्थित अत्यंत शाखित हवा भरी नलिकाओं है जो एक ओर सीधे ऊतकों के संपर्क में होती है तथा दूसरी ओर वह कहती श्वास रंध्र नामक छिद्रों से द्वारा खुलती है। तो याद रखिए श्वास नली या टेक्रिया कीटों का एक श्वसन अंग है। किसका अंग है, कीटों का श्वसन अंग क्या है, तो श्वास नली या टेक्रिया है अंग है जो शरीर के भीतरी स्थित अत्यंत शाखित हवा भरी नलिकाएं है जो एक ओर सीधे ऊतकों के संपर्क में होती है तथा दूसरी ओर श्वास रंध्र नामक छिद्रों द्वारा खुलती है। आठ नंबर क्या आपका आठ नंबर बोला है, मछलियों में गिल्स कहाँ अवस्थित होते हैं? तो मछलियों में गिल्स कहाँ अवस्थित, इसके बारे में पूछा था। चलिए आपका आंसर क्या है? तो बोल रहा आपका मछलियों में गिल्स मछलियों का श्वसन अंग किसका अंग है? देखिए गिल्स किसका अंग है? तो मछलियों का श्वसन अंग है। प्रत्येक मछली में गिल्स दो समूहों में पाए जाते हैं। कितने समूह में? दो समूहों में पाए जाते हैं। गिल्स के प्रत्येक समूह सिर के पार्श्व भाग में आंख के ठीक पीछे स्थित होता है। प्रत्येक समूह के कई गिल्स आगे से पीछे की ओर श्रृंखलाबद्ध तरीके से व्यवस्थित रहते हैं। देखिए गिल्स मछलियों का एक श्वसन अंग है। प्रत्येक मछली में गिल्स कितने होते हैं? दो। दो कितने होते हैं? दो। दो समूहों में पाए जाते हैं। गिल्स के प्रत्येक समूह क्या है? गिल्स के प्रत्येक समूह सिर के पार्श्व भाग में आंख के ठीक पीछे स्थित होता है। क्या? आंख के ठीक पीछे स्थित होता है। प्रत्येक समूह के कई प्रत्येक समूह में कई गिल्स आगे से पीछे की ओर श्रृंखलाबद्ध तरीके से व्यवस्थित रहते हैं। तो ये आप था मछलियों कथी मछलियों को गिल्स कहाँ अवस्थित रहते हैं उसके बाद देखिए मछलियों में गिल्स कहाँ होते हैं? जो सिर के पार्श्व भाग के आंख के थोड़ा सा नहीं पीछे होता है। और गिल्स कितने दो गिल्स होते हैं। गिल्स के कितने समूह होते हैं? दो। नौ, मानव शरीर की कौन कौन सी रचनाएं श्वसन अंगों का निर्माण करती है? बोला है मानव शरीर की कौन कौन सी रचनाएं श्वसन अंगों का निर्माण करती है? देखिए आपका आंसर हो जाएगा। बोला है मनुष्य के शरीर में नासिक छिद्र, स्वर यंत्र, श्वास नली तथा फेफड़ा मिलकर श्वसन अंगों का निर्माण करती है। देखिए क्या बोला है, मनुष्य के शरीर में नासिक छिद्र, स्वर यंत्र, श्वास नली तथा फेफड़ा मिलकर श्वसन अंगों का निर्माण करती है। ये सभी क्या है, मनुष्य का श्वसन अंग क्या होता है? फेफड़ा होता है। क्या होता है? फेफड़ा। कहाँ गया? फेफड़ा मेन होता है। तो याद रखिए मनुष्य के शरीर में नासिक छिद्र, स्वर यंत्र, श्वास नली तथा फेफड़ा मिलकर श्वसन अंगों का निर्माण करती है। आपका लास्ट क्वेश्चन है दस नंबर। क्या आपका दस नंबर, श्वासोच्छ्वास क्या है? तो बोले श्वसन की दो अवस्था है, प्रश्वास तथा उच्छ्वास मिलकर श्वासोच्छ्वास कहलाती है। देखिए श्वसन की दो अवस्था है, प्रश्वास तथा उच्छ्वास मिलकर श्वासोच्छ्वास कहलाती है। याद रखिए श्वसन की दो अवस्था है, पहला क्या है? प्रश्वास तथा उच्छ्वास मिलकर श्वासोच्छ्वास कहलाती है। तो ये आपका था दस लघु उत्तरीय प्रश्न। तो चलिए हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। वीडियो अच्छा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप चैनल पर नहीं तो क्या चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आप सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा कि उनको जो क्वेश्चन नहीं बना हुआ यहाँ से देख लेंगे, जो बना हुआ तो ठीक है, जो नहीं बना हुआ अपना यहाँ से कर लेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग यहीं तक समाप्त करते हैं।